जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। तेईस अप्रैल महाशुभ योग, बड़ा शुक्रवार, कामदा एकादशी। कामदा एकादशी यानी सभी मनोकामनाओं को पूरा करने वाली। जिस इंसान के मन में जो भी कामना हो, वह कामना बोल करके एकादशी का व्रत करते हैं, उनकी सभी कामनाएं पूरी हो जाती हैं। इस दिन गौ माता की पूजा का विशेष महत्व होता है। जो व्यक्ति एकादशी वाले दिन गौ माता की पूजा करते हैं, उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। सर्वप्रथम सुबह उठते ही भगवान गणेश जी के मंत्र का जाप करना चाहिए। श्री गणेशाय नमः। इस मंत्र का जाप करते हुए दिन की शुरुआत करनी चाहिए। उसके बाद में स्नान करना चाहिए। स्नान करने के बाद में भगवान गणेश जी को नमस्कार करें और संतान धन प्राप्ति के लिए उनसे निवेदन करें। उसके बाद में एकादशी व्रत की कथा का श्रवण करना चाहिए। भगवान विष्णु के सामने बैठ कर के संकल्प करें कि हे प्रभु, आप हमारी यह कामना पूरी करें, क्योंकि कामदा एकादशी है। जो भी मनोकामना बोलेंगे वह मनोकामना आपकी अवश्य पूरी होगी। एकादशी वाले दिन सुबह स्नान करते समय सूर्य भगवान को जल, पितरों के नाम से तर्पण यह अवश्य करना चाहिए। एकादशी के दिन पितरों के नाम से किया गया तर्पण का विशेष महत्व होता है। जो व्यक्ति एकादशी के दिन सूर्य भगवान को जल अर्पण करते हैं, पितरों को तर्पण करते हैं, उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। इंसान के ऊपर अगर पितृदोष हो तो वह भी शांत हो जाता है। एकादशी अमावस्या पर स्नान का विशेष महत्व है, इसलिए स्नान करते समय गंगा माँ का ध्यान करना चाहिए। उसके बाद में भगवान की पूजन करना चाहिए। एकादशी में चावल का प्रयोग वर्जित है, चावल का प्रयोग नहीं करना चाहिए। द्वादशी के दिन चावल का प्रयोग करना चाहिए। एकादशी में हल्दी चावल यह वर्जित होते हैं। एकादशी की कथा श्रवण करने के बाद में आप भगवान से अपनी मनोकामना बोलते हुए प्रार्थना करें और एकादशी की जब कथा श्रवण कर रहे हों उस समय भगवान के सामने कुछ प्रसाद नैवेद्य अर्पण करना चाहिए। नैवेद्य अर्पण करने के बाद में आप कथा का श्रवण करें, मंत्रों का जाप करें। इस दिन शुक्रवार भी है, तो इस दिन माता दुर्गा की पूजा का भी विशेष महत्व है। माता दुर्गा के सामने प्रसाद नारियल अर्पण करने का विशेष महत्व है। जब आप भगवान कृष्ण की पूजा कर लें, एकादशी की कथा का श्रवण कर लें, उसके बाद में आपको गौशाला जाना चाहिए और इस दिन तिल और गुड़ गौ माता को खिलाना चाहिए। साथ में केला भी गौ माता को खिलानी चाहिए। ऐसा करने से सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं।
प्रत्येक एकादशी के दिन गौ माता की पूजा जरूर करनी चाहिए। जो एकादशी का व्रत ना कर सकें वह एकादशी को गौ माता को रोटी और गुड़ खिलाएं। जो एकादशी का व्रत कर रहे हों वह गुड़ और तिल, हरी घास गौ माता को जरूर खिला के आएं। गौ माता को पानी पिला के आएं। गौ माता की पूजा करें। एकादशी के दिन गौ माता की पूजा करने से बंध्या दोष खत्म हो जाता है, यानी बंध्याओं के भी पुत्र हो जाता है, संतान की प्राप्ति होती है, धन की प्राप्ति होती है, हर प्रकार की आ रही परेशानियां दूर हो जाती हैं। तो इस दिन गौ माता की पूजा का विशेष महत्व है। गौ माता की पूजा करनी चाहिए, आपकी हर मनोकामना पूरी होगी, हर प्रकार की आ रही परेशानियां दूर हो जाएंगी। तो मुझे उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी। वीडियो को शेयर जरूर करें। जय गौ माता की।